हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है। सेम कंसेप्ट है लास्ट वन की तरह ही, the product of two positive number is sixteen. ठीक है, तो लेट करो, लेट वन नंबर एक्स, अगर एक नंबर एक्स होता है ना, तो आपका जो अनादर नंबर है, देखो अगर एक नंबर आपका एक्स है तो दूसरा कितना होगा, इमेजिन करो एक नंबर एक्स है, दूसरा नंबर वाई है और ये दोनों का प्रोडक्ट सिक्सटीन हो रहा है। ठीक है, अगर मुझे y निकालना है तो मैं सिक्सटीन अपॉन एक्स लिख सकता हूँ क्या, तो मैं यहाँ भी यही करूंगा, सिक्सटीन अपॉन एक्स लिख दूंगा। समझ में आया, इस दूसरे नंबर का y मान के चल रहा हूँ। ठीक है, ठीक है। अब फर्स्ट केस देखो, if their sum is least, उनका सम लीस्ट हो तो वो नंबर क्या होंगे, तो एक फंक्शन बनाओ और उनका सम कर दो, x plus sixteen upon x, simple. Differentiate करो एफ डैश एक्स का, एक्स का तो वन हो जाएगा, ये सिक्सटीन और वन बाय एक्स का minus one by x square होता है, है ना। अब आप पुट कर दो एफ डैश एक्स को जीरो, तो one minus sixteen upon x square equals to कितना हो गया है भैया, जीरो हो गया। ये उधर चला जाएगा तो one equals to sixteen upon x square, x square equals to sixteen, x equals to positive negative four आएगा। बट आपको पता है इसने बोला है टू पॉजिटिव नंबर्स हैं आपके पास, ठीक है, क्या है वो, x क्या है, पॉजिटिव नंबर है, x is positive number, so x is not equals to negative four and x equals to four आ गया। बट ये कंडीशन क्या मेरी लीस्ट की है, ये कैसे पता करेंगे, इसका अगेन डिफरेंशिएट करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड पर आ जाओ, एफ डैश एक्स आया one minus sixteen upon x square, sixteen upon x square, है ना। अब इसका अगेन डिफरेंशिएट करो विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, देखना क्या हो जाएगा, वन का तो zero minus sixteen, x square ऊपर जाएगा तो माइनस एक्स टू, एक्स पर माइनस टू, कैसे करते हैं, माइनस टू तो आ जाता है आपके पास आगे और नीचे लग जाएगा एक्स क्यूब, है ना। एफ डबल डैश के अंदर अगर मैं फोर पुट करता हूँ, मान लो ऐसा ना पॉजिटिव का फोर पुट करता हूँ, तो ये तो थर्टी टू है, यहाँ फोर की वैल्यू क्यूब होगी जो कि सॉल्व करने की जरूरत नहीं, मुझे दिख रहा है ग्रेटर देन जीरो। अगर ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है तो मैं कह सकता हूँ एफ एक्स इज मिनिमम, मतलब कि लीस्ट है एट एक्स इक्वल्स टू फोर पर। ठीक है, अब वो दोनों नंबर निकाल दो, दस नंबर्स, दस रिक्वायर्ड नंबर्स आर, रिक्वायर्ड नंबर कौन कौन से होंगे, एक तो फोर हो जाएगा एंड दूसरा नंबर क्या था, सिक्सटीन अपॉन एक्स था, है ना, यानी एक्स के फोर आ गया, फोर फोर जा सिक्सटीन एंड फोर, उन दोनों का प्रोडक्ट देख लो, सिक्सटीन हो रहा है नहीं हो रहा, बिल्कुल क्लियर है क्या, this is complete part one. अब आते हैं सेकंड पर। अब देखो सेकंड में भी वही होगा।
One number is x and another number is sixteen upon x. अब आ जाओ, if the sum of, इस बार आपका फंक्शन थोड़ा चेंज करने को बोल रहा है, if the sum of one, एक नंबर का sum and the square of other, दूसरे का स्क्वायर वो लीस्ट हो तो क्या होगा? ठीक है भाई, x plus two fifty six upon x square, differentiate करो इसका with respect to x, x का वन हो जाएगा plus two fifty six, x के बार ऊपर जाएगी माइनस टू आगे आ गया और नीचे हो गया एक्स क्यूब, है ना। अब नाउ आप क्या कर सकते हो, पुट कर सकते हो एफ डैश एक्स जीरो, तो ये वन माइनस टू फिफ्टी सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, two fifty six multiply two कर देना, मल्टीप्लाई फाइव हंड्रेड ट्वेल्व आएगा upon x cube and equals to हो गया है जीरो ना, इसको उधर भेज दो, तो one equals to two fifty six multiply two upon x cube, x cube यहाँ चला जाएगा, टू फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई टू, ये क्यूब रूट लग जाएगा, टू फिफ्टी सिक्स मतलब सिक्सटीन है ना, और सिक्सटीन का मतलब क्या हो गया आपके पास, सिक्सटीन मल्टीप्लाई सिक्सटीन, टू फिफ्टी सिक्स का तो होता है, है ना। इसको ओपन कर सकते हैं अपन फोर फोर, इसको भी कर सकते हैं फोर मल्टीप्लाई फोर, और इसको भी कर सकते हैं टू के अंदर। बचेगा कितना फाइनली, बच क्या जाएगा अपने पास, पेयर बना लो, तीन तीन के पेयर बना लो, है ना। कितने पेयर बनाने चाहिए मुझे, तीन पेयर चाहिए यहाँ पे, तो थ्री पेयर मुझे बनते हुए दिख रहे हैं यहाँ पर, देख लो। ये फोर फोर हो गया तो एट एट के पेयर बन जाएंगे, eight multiply eight multiply eight के, कितना आ गया, एट आ गया आपके पास, है ना। आप इसको ऐसे ब्रेक कर लो यार, टू इंटू टू, फिर टू इंटू टू, फिर टू इंटू टू, फिर टू इंटू टू और फिर टू। अब देखो ये तीन वाले वैल्यू, ये तीन वैल्यू और ये तीन वैल्यू है ना, एट हो गया आपके पास क्यूब रूट में एक्स का वैल्यू। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब ये एक्स का वैल्यू एट जो है वो मैक्सिमम कंडीशन के लिए है नहीं, ये करना पड़ेगा पता। तो देखो ये हो जाएगा, मैं नेक्स्ट स्लाइड पर लिख रहा हूँ, f dash value one minus five hundred twelve upon x cube है ना, five hundred twelve upon x cube, ठीक है। एक्स इक्वल्स टू एट पर निकालना है मुझे, है ना। अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे पहले इसको विथ रेस्पेक्ट टू, है ना, वन का तो जीरो, कांस्टेंट एक्स क्यूब ऊपर गया तो एक्स पर माइनस थ्री। डिफ्रेंशिएशन कैसे होता है, पावर तो आ जाती है आगे और पावर में से माइनस वन होकर एक्स की पावर नीचे फोर, ठीक है। कुल मिला के पॉजिटिव की आ गई ये वैल्यू, है ना। अब अगर मैं एफ डैश की वैल्यू इसके अंदर एट रखता भी हूं Eight multiply eight multiply eight multiply eight, three time से तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और थ्री बाई एट बचेगा जो कि ग्रेटर देन जीरो। इसका मतलब मैं कह सकता हूँ f x is minimum, minimum माना least at x equals to eight पर क्या है ये मिनिमम है, ठीक है। अब अगर एक वैल्यू एट है तो दूसरी क्या होगी, दस। Required number are eight and दूसरा क्या था सिक्सटीन अपॉन एक्स था, यानी एट टू ज़ा, दोनों का प्रोडक्ट कर लो, सिक्सटीन आ रहा है नहीं आ रहा, ठीक है। सो दिस इज कंप्लीट आपके पास पार्ट टू, ठीक है। तो ये हो गया है आपका सेकंड पार्ट क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए। ओके, नेक्स्ट मिलेंगे क्वेश्चन फोर पर।